jyotish के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें AstroEdify चैनल को और नोटिफिकेशन के लिए दबाएं इस बेल आइकन को।
नमस्कार, आप सभी दर्शकों का AstroEdify पर हार्दिक स्वागत है। आज हमारे इस बेसिक सीरीज में हम जानेंगे कि ग्रहों की दृष्टियां, जिन्हें हम aspects कहते हैं, वो कैसे काम करते हैं, उनके क्या नियम होते हैं, किस परिस्थितियों में वह जो है बनते हैं कुंडलियों में, उसको जानेंगे और हर ग्रह के किस किस तरीके से दृष्टियों को विभाजित किया गया है उसको भी आज इस वीडियो में लिया जाएगा। तो आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज हम जान रहे हैं कि jyotish में ग्रहों की दृष्टियां कैसे काम करती हैं और हर ग्रह की कुछ जो है विशेष दृष्टियां भी कुछ ग्रहों को दी गई हैं, जैसे मंगल, शनि, बृहस्पति और राहु केतु को स्पेशल aspects भी दिए गए हैं और वह क्यों दिए गए हैं और कैसे कार्य करते हैं उनको भी इस विस्तार से इस वीडियो में समझा जाएगा। पर इससे पहले मैंने जो है ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है कि aspects कैसे काम करते हैं, ग्रहों की दृष्टियां कैसे कार्य करती हैं। उस वीडियो का लिंक कार्ड सेक्शन में भी दिखाया जा रहा है और डिस्क्रिप्शन में भी उपलब्ध है। आपसे आग्रह है कि आप उस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि उसमें जो बातें कही गई हैं उसको मैं इस वीडियो में नहीं दोहराऊंगा। और वहाँ पे यह बखूबी बताया गया है कि हर ग्रह की दृष्टि कैसे कार्य कर रही होती है और उसको कैसे देखना चाहिए। आज हम ज़्यादा फोकस देंगे स्पेशल aspects पर और जो बेसिक इंफॉर्मेशन है वो मैं अभी बता दूंगा, पर जैसा मैंने कहा विस्तारित जानकारी के लिए आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। तो यहाँ पे पहले जो है jyotish में हर ग्रह के पास दृष्टियों को दिया गया। दृष्टियाँ मतलब कि आप एक ग्रह यहाँ किसी भाव में बैठा है तो वह किस कुछ विशेष भावों पर अपना प्रभाव छोड़ेगा, उसको एस्पेक्ट करके दृष्टि देकर। तो यहाँ पे हर ग्रह की नौ के नौ ग्रह हैं और नवों ग्रहों की सातवीं दृष्टि हर ग्रह के पास होती है। हर ग्रह अपने से सातवें स्थान पर, सेवेंथ हाउस पर, सेवेंथ प्लेस पर, जहाँ पे भी वो कुंडली में बैठा होगा वहाँ पे, वहाँ से अपने से सातवें स्थान पर दृष्टि देगा ही देगा, चाहे वो कोई भी ग्रह हो। सारे के सारे ग्रह अपने से सातवें स्थान पर दृष्टि देते हैं। अब उसका कारण क्या है वह ऑलरेडी जैसा मैंने कहा उस वीडियो में बताया गया है, पर बेसिक जो रीज़न है वो मैं यहाँ बता दे रहा हूँ शॉर्ट फॉर्म में। वह यह है कि हर भाव यानी एक से सातवां भाव जो एक दूसरे के सामने भाव होते हैं, एक दूसरे पे निर्भर होते हैं परिणाम देने के लिए। तो पहला भाव पुरुष है, सातवां भाव प्रकृति है, पहला भाव व्यक्ति स्वयं है, सातवां भाव समाज है, पहला भाव आप की सोच बुद्धि विचारधारा है और सातवां भाव आप जिस जगत में, भौतिक जगत में जीवित है उसका है। तो यहाँ पे Individual, first house is individual, seventh house is society. तो ये दोनों एक दूसरे पे निर्भर हैं। इंडिविजुअल नहीं होगा तो सोसाइटी नहीं बनेगी, सोसाइटी होगी तो इंडिविजुअल पर उसका इन्फ्लुएंस पड़ेगा। ऐसे ही चौथा भाव है, चौथा भाव आपके घर का होता है और दसवां भाव उसके ठीक सामने होता है सातवें स्थान पर, तो वो आपके करियर और प्रोफेशन का होता है। चौथा भाव मानसिक शांति सुख का माना गया और दसवां भाव कर्म का स्थान माना गया। तो जीवन में यदि कर्म नहीं करेंगे, करियर अच्छा नहीं होगा, तो मानसिक सुख शांति, घर परिवार, ये सब चीज़ें कहाँ से मुहैया होंगी? तो ये जो चीज़ें हैं ये एक दूसरे पे निर्भर होती हैं। तो यहाँ पे ये एक मूलभूत कारण है कि हर ग्रह अपने से सातवें स्थान पर दृष्टि देता ही है। बाकी जैसा मैंने कहा उस वीडियो को ज़रूर देखिए जिसको हमने आपको देखने के लिए आग्रह किया है, उसमें इसकी विस्तार से चर्चा भी की गई है उदाहरण के साथ, ताकि आप उसको और बखूबी समझ सकें। तो हर ग्रह अपने से सातवें स्थान पे दृष्टि देगा। तो कोई भी ग्रह मान लीजिए उदाहरण के तौर पे सूर्य है, सूर्य दसवें स्थान पे बैठा है कुंडली में, तो दसवें स्थान से बैठकर चौथे भाव को दृष्टि देगा। ऐसे ही हर ग्रह जहाँ पे भी कुंडली में बैठेगा अपने ठीक सामने वाले को देखेगा। ये एक प्रिंसिपल है फिक्स्ड, जो आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं मेन कि हर ग्रहों की, कुछ ग्रहों की कुछ ग्रहों की विशेष दृष्टियां भी दी गई हैं, उनके ऊपर आज हमारा ज़्यादा फोकस होगा। तो मंगल, शनि, बृहस्पति और राहु केतु को विशेष दृष्टियां प्रदान की गई, स्पेशल aspects जिनको कहते हैं। मंगल से शुरू करेंगे। मंगल के दो स्पेशल aspects होते हैं, एक चौथी दृष्टि होती है और एक आठवीं दृष्टि होती है। तो मंगल जहां पे भी कुंडली में बैठेगा वहां से चौथे स्थान को भी देखेगा, सातवें स्थान को तो देखेगा ही, जैसे मैंने कहा हर ग्रह सातवें स्थान को देखता ही है। और तीसरे जो स्पेशल एस्पेक्ट इसका जाएगा वो होगा आठवें स्थान पे। तो मंगल मान लीजिए कुंडली में पहले भाव में है, तो पहले भाव से मंगल की दृष्टि चौथे भाव पे पड़ेगी और ऐसे ही सातवें भाव पे पड़ेगी और आठवें भाव पे पड़ेगी। मान लीजिए मंगल दसवें भाव में है कुंडली में, तो दसवें स्थान से मंगल लग्न को देखेगा, चौथी दृष्टि लग्न पे पड़ेगी, सातवीं दृष्टि चौथे भाव पे पड़ेगी और आठवीं दृष्टि पांचवें भाव पे पड़ेगी। तो मंगल के दो स्पेशल aspects होते हैं, फोर्थ एस्पेक्ट, एट्थ एस्पेक्ट, चौथी दृष्टि, आठवीं दृष्टि, सातवीं फिक्स है हर ग्रह की। अब इसमें फ़र्क क्या होता है इसको समझते हैं कि ये दृष्टि कार्य कर कैसे रही है। और ध्यान रखिए, जो वीडियो को देखने बोला है उसमें उदाहरण के तौर पे ये समझाया गया है कि हर दृष्टि कार्य कैसे कर रही है, पर आज हम इसको दोबारा भी विशेष दृष्टियों के माध्यम से भी समझेंगे। तो यहाँ पे चौथी दृष्टि का और आठवीं दृष्टि में अंतर क्या है, ऐसा क्या है खास कि मंगल को दो दृष्टियां दी गईं और उन दोनों दृष्टियों में भिन्नता क्या है, विशेषता क्या है, इसको समझते हैं। तो मान लीजिए मंगल जो है चौथी दृष्टि जिस जिस विभाग पर बैठ, जहां पे भी बैठा वहां से जिस विभाग को दृष्टि देगा चौथे स्थान से उसमें दो पहलू आते हैं, एक सकारात्मक है, एक नकारात्मक है। और ध्यान रखें कि हर ग्रह की दृष्टि शुभ और अशुभ दोनों हो सकती है। ये कोई लॉ नहीं है, रूल नहीं है कि कोई ग्रह की दृष्टि जो है हमेशा अच्छी ही होगी, हमेशा खराब होगी। तो मान लीजिए जैसे गुरु की दृष्टि है, लोगों के मन में ये बहुत बड़ी भ्रांति है कि गुरु हमेशा बहुत अच्छे अच्छी दृष्टि देगा। नो डाउट गुरु के पास बहुत अधिकतम क्षमता होती है, अगर वो सकारात्मक है, कुंडली में ताकतवर है, तो वह उसकी दृष्टि काफ़ी हद तक खराब परिणामों को कट काट देती है। पर अगर गुरु खुद पर खुद बेकार है, पीड़ित है, अच्छा नहीं है, तो उसकी दृष्टि और ज़्यादा बर्बाद कर देगी जीवन में। तो यहाँ पे ये बात नज़र आती है कि ये कोई रूल लेके मत दिमाग में चलिए, कोई पत्थर की लकीर नहीं है जहाँ पे आपको ये लग जाए कि नहीं भाई ये ग्रह तो अच्छा ही है तो ये अच्छा ही देगा नो मैटर what. और जैसे मान लीजिए शनि मंगल है तो इनकी दृष्टियाँ हमेशा ही बेकार होती हैं, जहाँ को भी देखेंगे वहाँ परेशान करेंगे। तो ये कोई ये फिक्स्ड रूल नहीं होता है। तो अभी इसको समझेंगे कैसे। तो मंगल की चौथी दृष्टि देखिए क्या करती है। चौथा स्थान जो है सुरक्षा और रक्षा का माना गया है, आपके घर परिवार का माना गया है, आपके सुख स्थान को का माना गया है, मातृत्व का माना गया है, माँ का स्थान होता है। घर, जमीन, जायदाद, आपका घर परिवार चौथे भाव से देखा जाता है। और मंगल क्या है? मंगल का स्वभाव है उग्र ग्रह है वो, उसके अंदर बहुत ज़्यादा ऊर्जा है, क्रोध है, आवेग है, आक्रोश है। तो मंगल जो है अगर शुभ है, अब ध्यान रखें दोनों चीज़ें बता रहे हैं, तो यहाँ पे पॉजिटिव है, अगर उसका चौथ नेचर कुंडली में मंगल अगर शुभ स्थिति में है तो उसकी जो चौथी दृष्टि होगी वह जिस भी स्थान पे पड़ेगी उस स्थान से जुड़ी हुई चीज़ों के ऊपर वह प्रोटेक्शन देती है, बचाव और सुरक्षा प्रदान करती है। क्योंकि मंगल का नेचर क्या है? सोल्जर है वो, योद्धा, जो जिसका नेचर है क्या, लड़ाई करके अपने अपने घर परिवार और देश की सुरक्षा करना, ये उसका स्वभाव है। तो मंगल अगर चौथी दृष्टि जिस भी स्थान पे देगा तो उस स्थान से जुड़ी हुई चीज़ों के ऊपर कोई भी हो सकती है वो, वह सुरक्षा प्रदान करता है और वहाँ पे स्थिरता बनी रहे, सुख बना रहे, इसके लिए सहायता करता है। तो if Mars is positive then it gives protection and efforts to establish and maintain comfort zone in the house, the uh, aspected house and the things related to that house. ऐसा है। तो यहाँ पे मान लीजिए मंगल चौथे भाव में है तो चौथे भाव में होगा तो यहाँ पे उसकी चौथी दृष्टि सातवें स्थान पे पड़ेगी। और अगर मंगल शुभ है तो यहाँ पे वह चौथे स्थान यानी सातवें भाव से जितनी भी रिलेटेड चीज़ें मानी जाती हैं, विषय वस्तुएं, उनमें वह अपना प्रोटेक्शन प्रदान करता है, सुरक्षा कवच प्रदान करता है, जिससे कि वहाँ पे हानि ना हो। तो अगर शुभ होगा तो जैसे सातवां भाव विवाह का माना गया, सातवां भाव व्यापार का होता है, आपके पद प्राप्ति का होता है, समाज का होता है। तो मंगल अगर अच्छी स्थिति में चौथे स्थान से बैठकर सातवें को चौथी दृष्टि देता है कुंडली में, तो यह विवाह के लिए अशुभ नहीं होगा। हालांकि मंगल मेहनत करवाता है, परिश्रम करवाता है और व्यक्ति सजग होते हैं उस सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ कि हमें किस तरीके से उस उस स्थान से जो जुड़ी हुई चीज़ें हैं उनमें स्थिरता बनाए रखें, उसके लिए ये एक मेंटल एटीट्यूड भी प्रदान करता है। तो if it is positive then अच्छे परिणाम नजर आएंगे। ऐसे ही अगर मान लीजिए नकारात्मक है, इफ मार्स इज निगेटिव, तो यहाँ पे क्या होगा कि अब इसकी चौथी दृष्टि सुरक्षा तो देगी बट निगेटिव सेंस में देगी। तो निगेटिव सेंस में क्या होगा, ये control, domination, insecurity, possessiveness, jealousy, ये सब पैदा करवाएगा। और उसके बाद डेस्परेशन में व्यक्ति ज़बरदस्ती किसी चीज़ को होल्ड ऑन करने की कोशिश करते हैं, वह चीज़ नज़र आती है। तो यहाँ पे सेम एग्जाम्पल मान लीजिए अगर मंगल चौथे भाव में है, सातवें भाव पे दृष्टि आ रही है, चौथे सातवें भाव पे चौथी दृष्टि आ रही है और ख़राब मंगल है, तो ये क्या करेगा, मैरिज में व्यक्ति के control, jealousy, insecurity, possessiveness, domination, emotional instability और फियर पैदा करेगा। तो व्यक्ति के भीतर ये सारी चीज़ें, ये गुण जन्म ले लेते हैं, जिसके चलते क्या होता है, विवाह में सफोकेशन होने लगता है, लड़ाई झगड़े बढ़ने लगते हैं, विश्वास पैदा नहीं होता है। तो ये दोनों ही लक्षण मंगल के यहाँ पे, जैसा मैंने कहा, सेम एग्जाम्पल से नजर आ सकते हैं। If Mars is bad then it will destroy the house. आपकी मंशा ठीक होगी कि नहीं, मेरे लिए जो है ये विवाह बड़ा मैटर करता है और बिजनेस मान लीजिए है तो वो मैटर करता है, I need to work on this, but problem यह है कि इनसिक्योरिटी इतनी बढ़ाएगा और इनस्टेबिलिटी इमोशनल लेवल पे बढ़ाएगा, भय और चिंताएं बढ़ाता है, जिसके चलते हम जो है और डेस्परेटली उन चीज़ों को अपने काबू में करने की कोशिश करते हैं जो हमारे काबू के बाहर हैं। तो इस इन गुणों के चलते क्या नज़र आता है कि मान लीजिए आप आ, की मंशा ठीक है कि हम जो है अपने विवाह में आ, सही कार्य करेंगे, स्थिरता बनाए रखने के लिए, खुशी बनाए रखने के लिए, सुख बनाए रखने के लिए, बट प्रॉब्लम ये होती है कि इतना ज़्यादा वो ओवरवेलमिंग हो जाता है पति या पत्नी या जीवन साथी जो भी आपका है उसके लिए कि सफोकेटिंग एनवायरनमेंट नजर आता है। You become so much possessive, so much controlling, so much jealous, so much insecure that आपका प्रोटेक्शन अब सफोकेटिंग हो गया है। तो it destroys the marriage rather than protecting it. This is the difference, ये इसका फर्क है। तो इसको ऐसे समझेंगे कि मंगल के चौथी दृष्टि शुभ भी परिणाम देती है और अशुभ भी परिणाम देती है। ये निर्भर करता है मंगल की खुद की स्थिति कैसी, हालत कैसी है। अगर वह अच्छा है तो अच्छे परिणाम देगा और अगर खराब है तो उस स्थान से जुड़ी हुई चीज़ों में नकारात्मकता और अशुभता बढ़ती चली जाएगी, दिक्कतें हो जाएंगी, ये चीज़ आती है। ऐसे ही आठवां, आठवीं दृष्टि, आठवीं दृष्टि मंगल की क्या करती है? आठवां स्थान मृत्यु का माना गया, आठवां स्थान विध्वंस का है, विनाश का है, अस्थिरताओं का है, बाधाओं का है और किसी भी तरीके के उतार चढ़ाव, आकस्मिक उतार चढ़ाव, sudden ups and downs, accident, trauma, surgery, इनका होता है। तो और मंगल भी, जैसा मैंने कहा, मंगल का स्वभाव भी इन्हीं चीज़ों से जुड़ा हुआ है। मंगल भी एक उग्र ग्रह है, तो वो भी एक्सीडेंट, डेथ, इंजरी, चोटें और किसी भी तरीके के आकस्मिक दुर्घटनाएं और उतार चढ़ाव जीवन में, ये चीज़ें और मृत्यु, ये मंगल इनका कारक बन जाता है। तो अगर अब यहाँ पे भी पॉजिटिव नेगेटिव होगा, तो मंगल यहाँ पे मान लीजिए शुभ स्थिति में है, कुंडली में अच्छा है और आठवीं दृष्टि उसकी पड़ रही है जिस भी भाव पे, तो उस भाव से जुड़ी हुई जो चीज़ें होंगी उन उनको हासिल करने के लिए जो ऑब्स्टिकल्स यानी बाधाएं पैदा होती हैं उनका विनाश मंगल करेगा। अगर अच्छा है तो it if Mars is positive then it will destroy the obstacles in achieving the things related to the aspected house. तो मान लीजिए मंगल दसवें स्थान पे अच्छा बैठा है और उसकी आठवीं दृष्टि पांचवें भाव पे जा रही है। पांचवा भाव किसका? एजुकेशन का होता है, शिक्षा का है, बुद्धि का है, बच्चों का है। हाँ, तो पांचवा भाव से जितनी भी रिलेटेड चीज़ें होंगी उनकी जो बाधाएं हैं उनको दूर करने की कोशिश करेगा। तो व्यक्ति के जीवन में शिक्षा में बाधाएं कम हों, पढ़ाई लिखाई में ढंग का परफॉर्मेंस आ सके, या आपका जो है संतान होने में कोई बाधाएं हैं तो वो उनको काटे। तो ये चीज़ें जो है ये नज़र आती है। It will destroy the obstacles in achieving the things related to the aspected house. हर वह चीज़ जो बाधा बनेगी उस भाव से संबंधित विषय वस्तु को प्राप्त करने के लिए उनका विनाश, उनका खात्मा मंगल यहाँ आठवीं दृष्टि से करेगा जब वह शुभ है, अच्छा है।
पर अगर वो निगेटिव है तो क्या करेगा, उस भाव से जुड़ी हुई सारी चीज़ों का विनाश करने लग जाएगा, अच्छी चीज़ों का भी। तो अब मान लीजिए सेम उदाहरण, दसवें भाव पे मंगल और आठवीं दृष्टि पांचवें स्थान पे, तो पांचवें स्थान पे अगर खराब मंगल की दृष्टि पड़ रही है तो ये शिक्षा के लिए अशुभ होगा, संतान के लिए अशुभ होगा, बुद्धि के लिए शुभ नहीं होगा, कुबुद्धि दे सकता है, शिक्षा अधूरी रह सकती है, बाधाएं आ सकती हैं, संतान होने में दिक्कतें हो सकती हैं। और पांचवें भाव से पांचवें भाव से हम रिलेशनशिप्स देखते हैं, रिलेशनशिप्स में प्रॉब्लम हो सकते हैं, टूट सकते हैं, मल्टीपल ब्रेकअप्स हो सकते हैं। पांचवा भाव से रिलेटेड कोई भी इश्यूज, चाइल्ड चाइल्ड बर्थ को लेकर के भी इश्यूज आते हैं, फर्टिलिटी इश्यूज आते हैं, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे क्या होगा, अब आठवां जो प्रभाव होगा उसका पूर्ण विनाशकारी, विध्वंसकारी बन जाएगा। तो अब उसकी दृष्टि अशुभ अगर हुई तो वो उस भाव से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं उनका विनाश करने लग जाएगा। और दूसरा, जो ग्रह वहाँ बैठे हुए हैं तो उनके ऊपर भी ऐसा ही सेम इन्फ्लुएंस आएगा कि वो जिस भाव के स्वामी होंगे, जहाँ पे भी बैठे हैं, उनसे रिलेटेड चीज़ों में भी दिक्कतें आएंगी। मान लीजिए कोई ग्रह दूसरे भाव का स्वामी होकर पांचवें भाव में बैठा और मंगल की आठवीं दृष्टि अशुभ पड़ रही है, तो अब दूसरा भाव धन संपत्ति का होता है, तो वहाँ पर भी जो है लॉसेस देखने मिलते हैं, सेविंग्स में इश्यूज देखने मिलते हैं, ये सब चीज़ें आएंगी। बट रिमेंबर, यहाँ पे पॉइंट है कि मंगल का जो स्वभाव है, और मंगल ही नहीं हर ग्रह का स्वभाव, दृष्टि जब भी देखें तो हर ग्रह का स्वभाव देखें, और इसीलिए ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है, इतना आसान नहीं है। और यहाँ पे जब भी मजबूत की बात करूँ कि अच्छा क्या है बुरा क्या है, तो यहाँ पे यही नहीं होता है कि अब कोई ग्रह उच्च का है तो अच्छा होगा। उच्च का ग्रह मजबूत होता है, सिंपल सी बात है। अच्छा या बुरा डिसाइड करती है कुंडली और लग्न। तो मान लीजिए अगर सिंह लग्न है और शनि उच्च का है सिंह लग्न में, तो ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि सिंह लग्न के लिए शनि सबसे बड़ा शत्रु, सबसे बड़ा मारक है। तो सिंह लग्न में शनि अगर उच्च का हुआ तो उस कुंडली में यदि सूर्य कमजोर है या मंगल कमजोर है तो यह कुंडली में शनि और उत्पात मचाएगा, जिंदगी में और बाधाएं, संघर्ष, दुविधाएं, दुख, पीड़ा, संताप सब पैदा करेगा। तो ये चीज़ रहती है कि ये कोई ब्लाइंड रूल नहीं है कि कोई ग्रह उच्च का हो गया, अपनी राशि में बैठ गया तो वो अच्छा होगा, वह मजबूत होगा। Remember that it will have strength, वो ताकतवर है। वो अच्छा है या बुरा है ये उसकी कंडीशन बताएगी कुंडली में। ऐसे ही मान लीजिए कन्या लग्न है, अब जैसे हमने मंगल की दृष्टियों की बात करी तो मंगल कन्या लग्न के लिए एक सबसे अशुभ ग्रह होता है, तीसरे आठवें भाव का स्वामी है। तो अगर उस लग्न में कहीं पे भी उसकी दृष्टि है तो हमें बहुत केयरफुल होकर देखना होगा कि क्या मंगल बेहतर है, अच्छे योग बना रहा है या नहीं, क्योंकि उस कुंडली में लग्न के लिए अशुभ ग्रह माना गया है वो। तो ये जो है आपको देखना होता है कि किस तरीके के लक्षण वह पैदा कर रहा है। हाँ, कोई भी ग्रह के लिए। तो ये हमने मंगल की बात करी। अगला जो है गुरु की बात करते हैं। बृहस्पति की भी दो विशेष दृष्टियां हैं, पांचवी और नवीं। बृहस्पति जहां पे भी होगा वहां से पांचवें स्थान पे, सातवें स्थान पे, नवें स्थान पे दृष्टि देगा। तो गुरु मान लीजिए लग्न में है तो पांचवें, सातवें और नवें भाव पे उसकी दृष्टि है। दूसरे स्थान पे है तो छठे, आठवें और दसवें स्थान पे उसकी दृष्टि पड़ेगी। तो पांचवी दृष्टि क्या करती है गुरु की, उसको देखते हैं। और जनरली देखिए, जनरली jyotish में गुरु की दृष्टि को बहुत शुभ माना गया है। यदि बृहस्पति अच्छा है कुंडली में और उसकी दृष्टि किसी भी भाव पे पड़ती है तो उस भाव में वृद्धि आती है, अच्छे परिणाम नजर आते हैं। और कोई खराब योग अगर बनते होते हो तो उनकी नकारात्मकता काफ़ी हद तक घट जाती है। गुरु के पास इतनी क्षमता होती है। परंतु ध्यान रखिए कि हर ग्रह का, जैसा मैंने कहा, अपना अपना स्वभाव देखना होता है। अगर गुरु का स्वभाव खराब है कुंडली में तो फिर बाधाएं आएंगी, समस्याएं पैदा होंगी। तो यहाँ पे पहले बात करते हैं गुरु की पांचवी दृष्टि। देखिए, पांचवी दृष्टि अगर गुरु की जहां पे भी पड़ेगी, जिस भी भाव पर, वह उस भाव में वृद्धि करता है, ब्लेसिंग। पांचवा भाव जो होता है वह एक पालन पोषण और संतान यानी पेरेंटहुड के लिए अच्छा माना जाता है। तो पेरेंटहुड का अर्थ है कि आप वहां पे उस भाव से रिलेटेड जो चीज़ें होंगी उनमें उन्नति देखते हैं, ब्लेसिंग एंड अपलिफ्टमेंट। तो if Jupiter is positive, Brihaspati शुभ स्थिति में सकारात्मक है, ताकतवर है, तो जिस भी भाव पर अपनी पांचवी दृष्टि देगा उस भाव से संबंधित जितने भी चीजें होंगी उनमें वृद्धि आती है, उनमें वह एक ब्लेसिंग जिसको कहते हैं, वरदान पैदा करता है, उत्थान पैदा करता है, वृद्धि पैदा करता है और अच्छे परिणाम ऑब्वियसली नजर आते हैं उस भाव से संबंधित। तो मान लीजिए गुरु बारहवें भाव में है तो पांचवी दृष्टि कहाँ पड़ेगी? चौथे भाव पे पड़ेगी। तो चौथा भाव माँ का है, सुख का है, मानसिक शांति का है, और चौथा भाव घर, जमीन, जायदाद का होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, गुरु पंचम दृष्टि अगर मजबूत है, बारहवें भाव से पांचवीं दृष्टि दे रहा है, तो चौथे भाव की चीज़ों को बढ़ा देगा। तो चौथे भाव में मतलब माँ का सुख अच्छा है, जीवन में मानसिक शांति है, आप ऑन एन एवरेज आप अपने कंफर्ट लेवल पर ज़्यादातर समय जीवन में रह पाते हैं। दूसरा, गुरु हालांकि पांचवी दृष्टि से ज्ञान थोड़ा बहुत है, क्योंकि गुरु ज्ञान का ग्रह है, तो पांचवें भाव से वह अगर शुभ स्थिति में होगा तो वह थोड़ा वैराग्य भी पैदा करेगा, अगर अगर अच्छा है तो, जनरली नहीं, अगर अगर वो मटीरियलिस्टिक कॉम्बिनेशन बना रहा है तो तो नहीं, आध्यात्मिक कॉम्बिनेशन तो, तो वैराग्य भी पैदा करेगा। पर बात यह है कि जिस भी भाव पर वह पंचम दृष्टि देगा उससे संबंधित उत्थान, प्रगति और उन्नति नजर आती है। तो जैसे हमने चौथे की बात करी, माँ का सुख हो गया, घर ज़मीन जायदाद हो गए, मानसिक शांति हो गई, ये सब चीज़ें बेहतर नजर आएंगे। और कोई खराब ग्रह अगर चौथे भाव को पीड़ित भी कर रहे होंगे तो उनके नकारात्मकता को गुरु घटा देगा। तो यहाँ पे ये पांचवा, पांचवी दृष्टि होती है। ऐसे ही गुरु की नवी दृष्टि होती है। नवी दृष्टि जो होती है, नवा भाव और गुरु दोनों ज्ञान, उच्च ज्ञान के माने गए हैं। पांचवा भाव विद्या का होता है, पर नवा भाव ज्ञान का होता है, धर्म का होता है। गुरु धर्म का कारक है। नवा भाव भाग्य का होता है, और ऐसे ही नवा भाव लक्ष्मी स्थान भी माना गया। तो जिस भी भाव पर गुरु अपनी नवी दृष्टि देगा, ये इसकी सबसे बेस्ट दृष्टि होती। पांचवें से भी ज़्यादा ताकतवर जो होती है वो होती नवी दृष्टि। नवी दृष्टि अगर गुरु की जहां पे भी पड़ेगी, उस भाव से संबंधित यह ज्ञान, विद्या, भाग्य के, भाग्य का, भाग्य की वृद्धि, उस भाव से संबंधित भाग्य की वृद्धि और संपन्नता, वेल्थ। वेल्थ सिर्फ ये नहीं कि पैसा आ रहा है, पैसा भी रहता है, but wealth of that house means wealth through that house और of the things related to that house. तो मान लीजिए वो आठवें भाव पे अपनी नवी दृष्टि दे रहा है, हमने बारहवें भाव का एग्जाम्पल लिया, तो बारहवें भाव से अष्टम पे दृष्टि है, तो आठवें भाव में, आठवां भाव धन संपत्ति का नहीं होता है, बट आठवां भाव जो है वह ज्योतिष का, मोक्ष, मोक्ष त्रिकोण का हिस्सा है, तो ध्यान, समाधि, तपस्या इनका माना गया। तो यह और गुप्त विज्ञान का माना गया। तो गुरु यहाँ पे वेल्थ ऑफ नॉलेज भी देता है ना, ज्ञान का ग्रह है। तो wealth means of not only the money but also the knowledge related to those houses, ये भी नजर आती हैं। तो यहाँ पे गुरु की नवी दृष्टि जहाँ पे भी पड़ेगी, उस स्थान से संबंधित जितने भी चीज़ें, विषय वस्तुएं आती हैं, उनमें ज्ञान, भाग्य की वृद्धि, उनसे संपन्नता और उनसे धन संपत्ति का अर्जन भी दिखाई देता है। क्योंकि नवा भाव लक्ष्मी स्थान भी माना गया, तो यह लिटरली पैसा भी ला सकता है उन चीज़ों का ज्ञान देकर, उन भावों से संबंधित ज्ञान देकर। मान लीजिए किसी का गुरु दसवें स्थान पे है, तो दसवें स्थान से नवी दृष्टि छठे स्थान पे पड़ेगी, तो छठे स्थान की जो भी चीज़ें हैं वो शुभ मानी जाएंगी। तो छठा भाव, जैसे हमने ज्ञान की बात करी, तो छठा भाव ये मेडिसिन के लिए अच्छा है, हाँ, ये छठा भाव लोन्स का, ऋणों का होता है, रोग का होता है, शत्रु का होता है। तो छठा भाव जैसे इससे हम डॉक्टर्स देख सकते हैं, इससे हम बैंक्स और audit, account, tax, financial sector में काम करने वाले लोग देख सकते हैं। और नव छठा भाव अगर भाग्य की वृद्धि कर रहा है तो छठा भाव देखो दुस्थान है, तो यह क्या करेगा, छठे भाव के जीवन, छठा भाव जीवन में संघर्ष पैदा करता है, तो संघर्ष को घटाएगा। चीज़ें आसानी से कम मेहनत में हासिल होती हैं। तो यह एक अच्छा उदाहरण है कि गुरु की नवी दृष्टि बहुत ताकतवर है और इसकी सबसे, अगर ये शुभ है तो ये जितने भी खराब परिणाम दूसरे ग्रह पैदा कर रहे होंगे उस भाव पर, उनको भी काफ़ी हद तक काट देता है। तो पर गुरु का मजबूत होना जरूरी है। जितना ताकतवर, जितना शुभ होगा, उतने अच्छे परिणाम उस भाव की दृष्टि पर पड़ते हुए नजर आएंगे। पर अब ये बात करते हैं कि गुरु यदि नकारात्मक हो जाए कुंडली में, खराब है, मारकेश है और बहुत ही पीड़ित स्थिति में है, ताकत उसके पास कुछ नहीं है, वर्ग कुंडलियों में उसकी स्थिति शुभ नहीं है, तो ये सारी चीज़ें अगर गुरु को बलहीन कर देती हैं, पीड़ित कर डालती हैं और अशुभ बना देती हैं, शत्रु ग्रह बना देती हैं कुंडली में उसको व्यक्ति के लिए, तो अब उसकी दृष्टियां जो है वो शुभ नहीं हो होंगी, उसमें नकारात्मकता भर जाएगी। तो इसमें क्या होगा, गुरु जनरली यहाँ पे क्योंकि हमारी डिसीजन मेकिंग इंटरनल कॉन्शियंस का है, मॉरल्स, एथिक्स, वैल्यूज, प्रिंसिपल, धर्म का कारक माना गया है, तो यहाँ पे अगर गुरु पीड़ित हो जाएगा तो यहाँ पे व्यक्ति के खुद के ही निर्णय, खुद के ही कार्य, सेल्फ एक्शंस के द्वारा अपनी ज़िंदगी में मुसीबतें पैदा करता है। तो mostly self actions create trouble related to that house. अब जिस भी ग्रह पे, जिस भी भाव पे दृष्टि पड़ी, उस भाव से संबंधित आप अपने लिए खुद ही समस्या जो है तैयार कर लेंगे, ऐसी बुद्धि पैदा करते, क्योंकि कुबुद्धि, कोई दिशाहीन दिशाहीन स्वभाव, कोई सही निर्णय नहीं, अधर्म का पालन, कृतघ्नता, नकारात्मक विशेषताएं जो दुर्गुण होते हैं वह स्वभाव में भर देने के कारण गुरु अब जो है व्यक्ति की मन, बुद्धि और संज्ञान हर लेता है, सिर्फ अज्ञान देता है। तो यहाँ पे बुद्धि सही नहीं, नकारात्मक दिशा में चलेगी, धार्मिक पथ पर नहीं, अधर्म के पथ पर व्यक्ति चलकर कुछ समय के लिए जीवन में अच्छे परिणाम पा तो सकता है, पर अल्टीमेटली गुरु उस चीज़ों को ख़त्म कर डालेगा। जो भी उसने दिया वो टेम्परेरी होंगी। तो यहाँ पे ये बात ध्यान रखिए कि गुरु का अगर नकारात्मक प्रभाव है तो वह जिन भावों पे दृष्टि देगा वहाँ पे इनस्टेबिलिटी और प्रॉब्लम्स भी देता है। मान लीजिए गुरु छठे भाव में अशुभ है और उसकी नवी दृष्टि जो हमने सबसे ताकतवर कही वो दूसरे स्थान पे पड़ रही है, पैसे, धन संपत्ति के स्थान पे। तो अगर धन संपत्ति के स्थान पे पड़ रही तो ये क्या करेगा, जिंदगी में कभी ना कभी बहुत ऋण चढ़ जाए। अगर अच्छा है तो ऋण उतर जाएंगे, पर अगर ख़राब है तो ऋण उतरने में बड़ी दिक्कत हो जाती है। दूसरा, शत्रु बनते हैं, कोर्ट कचहरी के लफड़े हैं, या ये सारी जित, क्योंकि छठे भाव इन्हीं चीज़ों का है, तो जो जहाँ पे बैठा है वहाँ से उन चीज़ों को उठाकर दूसरी जगह फेंकेगा वो। तो यहाँ पे दूसरा भाव पे अगर दिया तो फैमिली, कुटुंब स्थान, ऐसे ही धन संपत्ति का भाव माना गया दूसरा भाव। तो court cases, litigation, financial troubles and crisis और फैमिली में आ, किसी तरीके की प्रॉब्लम्स, फैमिली मेंबर्स को प्रॉब्लम्स, ये सब देखने मिलती हैं। वाणी का होता है, भाषा खराब कर डालेगा। भाषा अगर ख़राब हो गई तो उसके चलते भी पाप प्रभाव जनरेट होता है, जिसके कारण जीवन में अशुभ परिणाम नजर आते हैं। तो ये चीज़ें जो है एक उदाहरण के तौर पर समझाने के लिए आपको बता रहे हैं। तो यहाँ पे ये कोई रूल नहीं है, थंब रूल कि नहीं भाई गुरु कहीं पे भी दृष्टि देगा तो बस वो तो चीज़ अब बढ़िया ही होने वाली है, वहाँ तो जितने ग्रह सब बैठे हैं उनके ऊपर तो सब अब जितना भी मेलेफिक इम्पैक्ट है वो सब खत्म हो जाएगा। ये सब कहीं नहीं होता है। तो इसको पहले देखिए कि ग्रह कैसे काम करते हैं, इट इज़ वेरी डायनामिक. अब बात करते हैं शनि की दृष्टि की। तो शनि की दो विशेष दृष्टियां, एक तीसरी दृष्टि और एक दसवीं दृष्टि। अब देखिए शनि कोई नेचुरल मेलिफिक है। शनि जो है, अब यहाँ भी ये भी है कि शनि हमेशा आ, हमेशा हम उसको ख़राब ग्रह मानते हैं, ऐसा नहीं है। शनि जो है अच्छे परिणाम देने के जो है पूरी क्षमता रखते हैं। अगर कुंडली में उसकी स्थिति शुभ है तो वह जो है अच्छे परिणाम अवश्य देगा। तो अगर तीसरी दृष्टि की बात करूं, तीसरा भाव किसका होता है? मेहनत का होता है, पुरुषार्थ का होता है, परिश्रम का होता है, करेज, आपका स्टेमिना, विल पावर, इच्छा शक्ति कितनी है, दमखम रखते हैं, रिस्क लेने की शक्ति है कि नहीं है, ये जो चीज़ें हैं यह तीसरा भाव है। और शनि कर्म का कारक माना गया, मेहनत मशक्कत का कारक माना गया, परिश्रम का ग्रह है वो। तो यदि शनि शुभ है तो यह जहां पे भी बैठा होगा कुंडली में, वहां से तीसरी दृष्टि जिस भी स्थान पे जाएगी उसकी, उस स्थान के लिए आपको बहुत मेहनत मशक्कत करनी पड़ेगी, पर अंततः आपको वह सफलता देगा, ये बात है। तो यहाँ पे अगर हम जो है शनि जिस भी स्थान पे बैठा हो तो वहाँ से अगर हम कहते हैं कि भाई उससे तीसरे स्थान पे अगर हम कार्य नहीं कर रहे हैं, you will have to work hard, आपको बहुत परिश्रम करना होगा, बहुत जूझना पड़ता है, संघर्ष होता है, देरी होती है, मेहनत बहुत करनी पड़ती है और धैर्य रखना होता है। शनि धैर्य का ग्रह है, वो परीक्षा बहुत लेता है कि व्यक्ति के भीतर कितना कितनी सीरियसनेस है। तो it gives you failure sometimes और setback sometimes in order to test your patience and serious seriousness towards the goal what you have in your mind. तो आपका लक्ष्य जो भी है उसके प्रति आप कितने सजग हैं, कितने आप धैर्यवान हैं और कितना मेहनत करने में आपका यकीन है, उसकी ये परीक्षा लेगा। तो अगर हम डट के खड़े हैं, हार नहीं मानते और परिश्रमी हैं, तो आपको उस चीज़ों से संबंधित जो भी जिस भाव पे उसकी दृष्टि है उसको वह हासिल होंगी। पर ये एक बात ध्यान रखनी पड़ेगी कि उस चीज़ों से, उन भावों से संबंधित चीज़ों को स्टेबल बनाए रखने के लिए हमेशा मेहनत मशक्क़त बहुत करनी पड़ती है, फ्री में नहीं मिलता है, बहुत मेहनत होती है। तो कहीं पे भी हो, मान लीजिए शनि जो है बारहवें भाव में है और वह उसकी तीसरी दृष्टि दूसरे भाव पे पड़ेगी, तो दूसरे भाव पे अगर पड़ेगी तो दूसरा भाव जो होता है वो धन संपत्ति का है, परिवार का है, वाणी का है। तो अगर शनि शुभ है, अच्छी स्थिति में है, तो यह हमारे को दूसरा भाव यानी पैसा कमाने के लिए और ख़ास तौर से पैसा बचाने के लिए, सेविंग्स करने के लिए हमेशा हमको जो है कुछ ना कुछ स्टेप्स लेने पड़ेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं व्यय होगा, कुछ एक्सपेंडिचर होंगे, कुछ चीज़ें होंगी जिसके चलते पैसा रुकने में दिक्कत हो रही है या पैसा आने में दिक्कत हो रही है। धन आ, आ, धन संचय और धन का आगमन दोनों को बनाए रखने के लिए मेहनत मशक्क़त लगातार करनी पड़ती रहती है। एक ये। दूसरा रहता है कि वाणी, तो वाणी यानी जैसे कुछ बच्चों को स्पीच डिले होता है, कुछ बच्चों को स्पीच प्रॉब्लम्स होते हैं, स्टैमरिंग की प्रॉब्लम्स होती हैं, हाँ, तो ये उसका उदाहरण है। और शनि डिले का ग्रह है, तो ये भी हो सकता है कि हमको जो है अपनी वाणी में अगर कोई इश्यूज हैं तो वो देखने मिले, या फिर हमारी अपनी वाणी के चलते हमें अच्छे परिणाम मिलेंगे, खराब परिणाम मिलेंगे। संतुलित भाषा और संतुलित वाणी का प्रयोग होना चाहिए। आप क्योंकि दूसरा भाव पे अगर शनि की दृष्टि होगी तो अगर शुभ है तो व्यक्ति संतुलित बोलेगा, वाचाल नहीं होगा, जो भी बोलेगा टू द पॉइंट और फैक्चुअल होगा। अगर खराब है तो हमेशा झूठ बोलेगा, कभी हो ही नहीं सकता कि वो सच बोल दे। अगर शनि खराब है और तीसरी दृष्टि दूसरे में पड़ी, person will always be manipulative and liar, you can never trust such a person. तो यहाँ पे ये बात, इसका best example Donald Trump, he has twelfth house Saturn aspecting second house. तो ये क्या, ये बात क्या आ रही, और उसके उनके केस में क्या है, शनि इज मारकेश, सिंह लग्न की कुंडली शनि मारक है, तो नकारात्मक तत्व है शनि के पास। तो ये क्या करेगा, हर बार जो है कुछ ना कुछ झूठ बोलने की आदत, चीज़ों को बढ़ा चढ़ा के बोलने की आदत, और उनके केस में राहु की भी दृष्टि दूसरे भाव पे पड़ गई है, वो अलग पॉइंट है। तो ये एक उदाहरण है। तो यहाँ पे ये बात रहती है कि हमें उन चीज़ों के लिए मेहनत मशक्कत करनी पड़ती है जिस भी भाव पे शनि की तीसरी दृष्टि पड़ेगी। मान लीजिए शनि अष्टम में दसवें भाव पे दृष्टि, तीसरी दृष्टि है, तो दसवां भाव करियर का है, और ये स्थिति जो है बड़ी ही महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि अगर शनि यहाँ अच्छा है तो, तो आपके करियर में ग्रोथ होगी, और अगर जो है नहीं है तो ये continuous instability, fluctuations, delay, struggle यही पैदा करता है, सेटबैक्स पैदा करता है। तो ये उदाहरण है कि शनि की तीसरी दृष्टि जिस भी भाव पे पड़ेगी आपको उसके लिए ताउम्र मेहनत करनी पड़ती है, उसको ठीक बनाए रखने के लिए और उसमें अच्छे परिणाम पाने के लिए लगातार परिश्रम करते हुए, धैर्य रखते हुए परिश्रम करना पड़ता है। ये चीज़ें हैं। अगला बात अगली आती है दसवीं दृष्टि। दसवां स्थान कर्म का माना गया और शनि कर्म का ग्रह है, तो दसवें दसवीं दृष्टि जहां पे भी शनि की पड़ेगी वह हमारा फोकस बन जाता है एक्शंस के लिए। तो that house become the focus focus of karmas और the actions which the person does. तो मान लीजिए शनि जो है जहाँ पे भी बैठेगा, मान लीजिए शनि चौथे भाव में है, तो चौथे सॉरी सातवें भाव में है, तो सातवें भाव से चौथी दसवीं दृष्टि चौथे स्थान पे पड़ेगी। तो व्यक्ति के लिए जो मुख्य कर्म स्थान है, मतलब आप जिसके लिए ज़्यादा अपनी ज़िंदगी में कर्म कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, focus attention in order to have a home, अपना एक घर हो, सुखद परिवार हो, सुखी जीवन हो, धन संपत्ति हो, जमीन जायदाद हो, और इमोशनल पीस एंड सेटिस्फैक्शन हो, इसके लिए चौथा भाव इन्हीं चीज़ों का है। तो शनि आपसे लगातार जो है कर्म करवाएगा, पर किसके लिए कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, why are you doing these things, what is your driving force. तो यहाँ पे जो है सप्तम से शनि अगर चौथे दृष्टि देगा तो यहाँ पे ड्राइविंग फोर्स हम देख सकते हैं कि चौथे भाव के इलाके जो है व्यक्ति के लिए ड्राइविंग फोर्स बनते हैं कि भाई हमारे लिए घर, सुख, संपत्ति, मातृत्व, अपना देश, अपनी अपना परिवार, ये मैटर करता है। तो in order to have stability at home and I can provide for the family, I am working, हाँ, ये चीज़ आती है। ऐसे ही शनि मान लीजिए दसवें भाव पे बैठा है और सातवीं सातवें भाव पे उसकी दस, दसवीं दृष्टि पड़ेगी, तो सातवां भाव क्या है? मैरिज, फोकस अटेंशन। अब दसवां भाव करियर का है, but maybe persons focus attention can be कि भाई हमारा मुख्य जो उद्देश्य है वह यह कि हमारा वैवाहिक जीवन सुखद रहे, स्टेबल रहे, ज़्यादा दिक्कतें ना हो, और हमारा जो आपसी प्रेम सौहार्द रहे पति पत्नी के बीच वो अच्छा रहे। सातवां भाव व्यापार का भी होता है, तो it can make person focus towards business, towards entrepreneurship, खुद से अपना काम करने की व्यक्ति की मंशा हो, हम uh, अपना कोई व्यापार जमा सकें, इसके लिए काम करें। सातवां भाव सोसाइटी का, समाज का है, पब्लिक का है, तो इससे हम पब्लिक सर्विस भी देख सकते हैं कि व्यक्ति के, अब ये कोई भी हो सकता है। अब जैसे इसका बेस्ट एग्जाम्पल मोदी जी हैं, तो मोदी जी के केस में क्या है, दसवें भाव में शनि स्थित है और दसवीं दृष्टि सातवें भाव पे उसकी आ रही है। तो मोदी जी के केस में क्या है, वो विवाह के लिए नहीं आ रहा है, वह व्यापार के लिए नहीं आ रहा है, वह पब्लिक सर्विस के लिए आ रहा है, जनता की सेवा के लिए आ रहा है, सोसाइटी के लिए आ रहा है। तो सातवां भाव उसका भी माना जाता है। तो सातवें भाव की कोई भी चीज़, जो भी जो भी सिग्निफिकेशन उस भाव से संबंधित है, जहां पे भी शनि की दसम दृष्टि पड़ रही है, उसका वो फोकस अटेंशन जिंदगी में व्यक्ति के लिए खड़ा कर देगा। बट मेन पॉइंट ये आता है कि अब व्यक्ति क्या अच्छे कर्म करेगा या खराब कर्म करेगा, तो ये डिपेंड करता है कुंडली पे। तो अगर शनि खराब है या बाकी ग्रह जैसे भी कुंडली में अच्छे नहीं आ रहे, तो नकारात्मक कर्म होंगे, कुकर्म होंगे, और कुकर्म होंगे तो उस भाव से संबंधित व्यक्ति खराब कर्म ही करेगा, अच्छे कर्म नहीं करेगा। और अगर शनि ठीक है, बाकी ग्रह बेहतर हैं, तो सत्कर्म होंगे, ढंग के काम करे जाएंगे, अच्छे परिणाम दिखाई देंगे, ये चीज़ आती है। तो यहाँ पे ये व्यक्ति को क्या बना सकता है, दसवां भाव कर्म का है, पर दसवां भाव ही अकर्मण्यता का भी हो सकता है। अगर शनि खराब है, बाकी ग्रह अच्छे नहीं है, तो आप उस भाव से संबंधित कोई काम ही धंधा नहीं करना है, कुछ करना ही नहीं चाहते हैं, अकर्मण्यता इतनी है, आलस इतना है, तो ये चीज़ भी हो सकती है। और you become totally irresponsible, immature, impatient, ये भी हो सकता है।
तो that is seen, that is why I am saying ये बड़ा डायनामिक है, बट हमने आपको समझाने की कोशिश करी है, मेरे ख्याल से आप समझ पाए होंगे। अब लास्ट में बस बचता है राहु केतु। देखिए राहु केतु की भी विशेष दृष्टियां हैं, पांचवी और नवीं दृष्टि रहती है सेम गुरु की तरह। बट राहु केतु क्या है, क्योंकि रेट्रोग्रेड वक्री चलते हैं तो एक रिवर्स में दृष्टि देते हैं। तो मान लीजिए अगर राहु दूसरे भाव में है तो उसकी पांचवी दृष्टि जो है वह दसवें भाव पे जाएगी, छठे भाव पे नहीं जाएगी, दसवें भाव पे जाएगी, और नवी दृष्टि राहु की छठे भाव पे जाएगी। ऐसे ही केतु आठवें भाव पे होगा तो आठवें भाव से केतु की पांचवी दृष्टि जो है वो चौथे भाव पे जाएगी, बारहवें भाव पे नहीं जाएगी। और ऐसे ही नवी दृष्टि उसकी बारहवें भाव पे जाएगी, चौथे भाव पे नहीं जाएगी। तो ये बात जो आती है, राहु केतु की पांचवी और नवी दृष्टि रहती है उल्टी दिशा में, क्योंकि ये वक्री होते हैं हमेशा। पर राहु केतु की दृष्टियों को देखने के लिए देखिए काफ़ी और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है ये, क्योंकि राहु केतु की अपनी कोई पहचान नहीं है, वो दूसरे ग्रहों पे परिणाम देने के लिए निर्भर होते हैं। तो जिस भी ग्रह के साथ बैठे होंगे, जिस ग्रह की राशि या नक्षत्र में होंगे, उनके ऊपर उनका प्रभाव होगा, उसी तरीके से उनका व्यवहार हो जाता है। तो यहाँ पे सिचुएशन काफ़ी डिफ़िकल्ट टू एनालाइज बनने लग जाती है। बट बेसिक कैसे इसको देखते हैं वो मैं बता दे रहा हूँ कि राहु केतु में अगर राहु का, क्योंकि जनरली ये शुभ ग्रह नहीं माने गए, अशुभ ग्रह हैं, मेलिफिक होते हैं, और इनकी दृष्टियों के चलते कई बार जो है नकारात्मकताएं, समस्याएं जो है खड़ी होती हैं उन भावों से संबंधित जहाँ पे भी ये दृष्टि दे रहे होते हैं। तो पांचवी दृष्टि जो है राहु की जहाँ पे भी पड़ेगी, और अगर राहु अच्छा है तो पांचवा भाव ज्ञान बुद्धि का होता है, विद्या का होता है, इसलिए राहु का उन भावों के प्रति अट्रैक्शन पैदा हो, क्योंकि राहु क्या है, attraction. Rahu is obsession and temptation, लालसा का ग्रह है। तो उन क्षेत्रों से संबंधित जो भी जिस भी भाव पे उसकी दृष्टि पड़ रही है, तो वहां से पांचवें भाव पे, मतलब सॉरी जिस भी भाव में बैठा वहां से पांचवी दृष्टि जहां पे भी राहु की पड़ेगी, तो उन भावों से संबंधित कोई भी चीजों को लेकर के, कोई भी विषय वस्तुओं को लेकर कुछ भी हो सकती हैं वो related to that house, it can generate attraction to know these things और गेट दोज थिंग्स. हाँ, तो आ, आ, ये बुद्धि, मेधा, विद्या और ज्ञान का इस्तेमाल कर उस भावों से संबंधित विषय वस्तुओं को प्राप्त करने के लिए सहायता करता है। अगर राहु अच्छा है तो तो उसके प्रति आकर्षण और उसके और उनसे संबंधित चीजों को हासिल करने के लिए कार्य और बुद्धि राहु प्रदान करेगा अगर शुभ स्थिति में है। तो मान लीजिए राहु दसवें भाव में है, तो या फिर इसको अपोजिट कर लें, राहु जो है मान लीजिए छठे लग्न में है, तो अगर लग्न में है तो लग्न से पंचम दृष्टि इसकी नवम स्थान पे पड़ेगी और नवी दृष्टि पंचम स्थान पे पड़ेगी। तो नवी दृष्टि पे, नवी दृष्टि अगर, सॉरी, पांचवी दृष्टि अगर नवे स्थान पे पड़ रही है तो नवा भाव ज्ञान, बुद्धि, शिक्षा, विद्या और उच्च ज्ञान का माना गया है। हायर एजुकेशन का होता है, लीडरशिप का होता है, मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन का होता है, भाग्य का होता है। तो यहाँ पे राहु जो है अगर अच्छा है कुंडली में लग्न में, तो यहाँ पे व्यक्ति की शिक्षा में ज्ञान अर्जन, अर्जित करने के लिए सहायता करता है, अच्छे गुरु मिलते हैं और आप अपने जीवन में काफ़ी हद तक ज्ञानी बनते हैं। और ज्ञान किसके आधार, तर्क के आधार पर वास्तविक ज्ञान राहु प्रदान करने में सहायता करेगा। ये इसका एक उदाहरण है। तो यहाँ पे ये हर बार नहीं कि राहु लग्न में बैठ के नवम पे अगर पांचवी दृष्टि दे रहा है तो इट इज़ बैड, ये नकारात्मक हो सकती है कि मान लीजिए नवा भाव पिता का है तो कुछ परेशानियां पिता को हो, पर यह जो है हर बार नकारात्मक नहीं होगा। तो you have to see if Rahu is good और बैड। अगर यह खराब है तो फिर ये नकारात्मक प्रभाव पैदा करेगा। तो नकारात्मक प्रभाव अगर नवम भाव पे आएगा तो ये अधर्म बढ़ा देगा, क्योंकि नवा भाव धर्म का है तो व्यक्ति को अधर्मी बना देगा। There will be very crooked and questionable moral compass. आपका अंदर की जो नैतिक मूल्य हैं और उसूल हैं, आदर्श हैं, जिनका व्यक्ति पालन करता हो कुछ, वह कुछ होंगे ही नहीं, और होंगे भी तो हिपोक्रेसी बहुत बढ़ जाएगी अगर ख़राब हो गया तो। तो ये काफ़ी डायनामिक सिचुएशन होती है। ऐसे ही राहु जो है नवम, अगर नाइन्थ एस्पेक्ट देखें, नवम दृष्टि देखेंगे तो नवी दृष्टि जहाँ पे भी पड़ेगी वहाँ से, क्योंकि नवा भाव शुभ स्थान माना गया, लक्ष्मी स्थान है, वेल्थ, सुख, धन, संपत्ति, भाग्य और ज्ञान, ये नवम के कारक माने हो, कारक होते हैं। तो राहु की नवी दृष्टि जहाँ पे भी पड़ेगी वहाँ से संबंधित, क्योंकि राहु माया का ग्रह है तो वह मटीरियल गेन्स पैदा करता है। तो ये यहाँ पे जिस भी स्थान पर नवम दृष्टि देगा उससे संबंधित वह भौतिक सफलता प्रदान करता है। पर ध्यान रखें, राहु डिले करेगा, देरी होगी, जल्दी नहीं होता है, मेहनत करनी पड़ती है, संघर्ष होता है और फ्रस्ट्रेशन होती, स्ट्रगल, फ्रस्ट्रेशन और डिले के बाद ही सफलता मिलेगी, ये चीज़ होती है। मान लीजिए राहु दसवें भाव, दसम भाव में, तो नवी दृष्टि दूसरे स्थान पे पड़ेगी, तो दूसरा भाव धन संपत्ति का है, तो राहु अगर दसवें भाव में मजबूत है तो धन संपत्ति बहुत देगा, अच्छी खासी धन संपत्ति देता है। हालांकि you have to see second house, उसकी कंडीशन कैसी है, उसका भाव कैसा है, स्वामी कैसा है। If that is fine then Rahu can generate wealth, पैसा ला सकता है, मेहनत मशक्कत करवा के लाएगा, देरी से लाएगा बट देगा। उदाहरण जैसे Donald Trump, Shahrukh Khan, both have tenth house exalted Rahu, उच्च का राहु है, अब दोनों धनवान तो हैं ही, तो पैसा जो है अच्छा खासा वो प्रदान कर रहा है। पर यहाँ पे जैसा मैंने कहा राहु शुभ है तो वह उन चीज़ों के, उन भावों की वृद्धि कर देगा, मटीरियल गेन्स बढ़ा देगा। अगर वह खराब है तो वो वो पहले दे भी दिया तो फिर बाद में सब छीन लेगा, ख़त्म कर देता है। और अगर बिल्कुल ही ख़राब है तो फिर वो टोटल कंप्लीट डिस्ट्रक्शन जिसको कहते हैं, जिस भी भाव पे नवम दृष्टि पड़ेगी उस भाव से संबंधित सारी चीज़ें खत्म हो जाती हैं, कुछ बचता नहीं है, क्योंकि यहाँ पे पूर्ण अधर्म आ जाता है, ये चीज़ आएगी। ऐसे ही केतु है, केतु की पंचम दृष्टि अगर जहाँ पे भी होगी, केतु रिजेक्शन का ग्रह है। राहु चीज़ों को, चीज़ों के प्रति आकर्षण पैदा करता है और केतु विमुख, विरक्ति पैदा करता है, विमुखता पैदा करता है। तो केतु जो है अगर जहाँ पे भी पांचवी या नवी दृष्टि उसकी होगी, बस फ़र्क ये होता है कि नवी दृष्टि में ज्ञान आ जाता है, पांचवी दृष्टि में ज्ञान कम होता है, विरक्ति ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे ये रहते है कि केतु जहाँ पे भी अच्छी स्थिति में यदि है, पांचवी या नवी दृष्टि जिस भी भाव पे उसकी पड़ेगी, उस भाव से संबंधित जो भी चीज़ें होंगी उनमें वह एक ऐसा एटीट्यूड पैदा कर सकता है कि व्यक्ति का वहाँ पे रिजेक्शन, इनडिफरेंस का एक एटीट्यूड नजर आए। आपका एक नैसर्गिक स्वभाव है जहाँ पर उस चीज़ों से विरक्ति, विमुखता और वैराग्य नजर आता हो, पर यह तभी होगा जब केतु अच्छा है, बाकी ग्रह कायदे के हैं। अगर नहीं है तो ये क्या करेगा, वह चीज़ें जो भी होंगी उस भाव से संबंधित उनसे सुख नहीं मिलने देगा। आप कितने उन चीज़ों को पा भले ही जाएं, but you will never feel happy and content, satisfaction नहीं देता है और सुख नहीं देता है। तो ये चीज़ नज़र आती है। तो मान लीजिए केतु जैसे अगर बारहवें स्थान पे है, तो बारहवें स्थान पे अगर है तो उसकी नवी दृष्टि चौथे स्थान पे पड़ेगी। तो चौथे स्थान पे अगर उसकी नवी दृष्टि पड़ेगी तो हमारे पास जो है चौथा भाव सुख का है, घर घर जमीन जायदाद माँ का होता है। तो यदि केतु अशुभ हो गया तो यह क्या करेगा कि चौथे भाव की जितनी चीज़ें उनको खत्म करने लग जाएगा। तो यहाँ पे dissatisfaction, unhappiness, mental anguish, anxiety, depression, emotional instability, घरों और ज़मीन जायदाद का नुकसान, वाहन का नुकसान, माँ से प्रॉब्लम, माँ को प्रॉब्लम, कुछ भी हो सकता है, ये दे सकता है। पारिवारिक कलह, अशांति, कुछ भी संभव है। पर मान लीजिए शुभ केतु है और नवम दृष्टि दे रहा है, तो चौथे भाव से अगर देगा तो चौथा भाव मोक्ष त्रिकोण का है। तो यहाँ पे ये वैराग्य, विरक्ति, ज्ञान, मानसिक शांति, तपस्या और मोक्ष के प्रति गहन आकांक्षा पैदा कर देगा। तो ये चीज़ जो है ये टोटल डिफरेंट रिजल्ट्स हैं। ये सिर्फ डिपेंड करता है ग्रह अच्छे हैं या ख़राब। तो यहाँ पे हम हमने आज बखूबी समझने का प्रयास किया कि ग्रहों की दृष्टियाँ कैसे कार्य करती हैं और स्पेशल aspects हर ग्रह के किस तरीके से कुंडली में देखने चाहिए। तो मेरे ख्याल से आप काफ़ी कुछ समझ पाए होंगे आज। तो यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं, नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर सब्सक्राइब कीजिए। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मेरी website और Facebook page और Instagram पे भी जा सकते हैं। अन्यथा हम आपसे अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए आज्ञा दें। नमस्कार और धन्यवाद।